अस्सलाम वालेकुम Foodie Friends, एक और ब्लॉग में खुशामदीद। तो भाईजान आज तक जितने भी कंपैरिजन्स बने हैं ना broast में, इसको कोई नहीं हरा सका। और आज हम लेकर आए हैं इसके against newly launched Karachi chicken का, Karachi broast का spicy Broast, जिसको ये कहते हैं कि ये है अलबैक स्टाइल। अब ये अलबैक स्टाइल है नहीं है, इससे किस तरह से मिलता जुलता है, क्या फ़र्क है, आज वीडियो को आखिर तक देखें ताकि दोनों को ज़रा कंपेयर कर लें। तो इसकी प्राइस है सेवन हंड्रेड रुपीज़ और भाई इसकी प्राइस है पाँच सौ पचास रुपये। और एक चीज़ आपको दिखा दूँ कि जनाब ये पेमेंट हुई है हमारी कार्ड से और टैक्स काटा गया है पंद्रह परसेंट। तो ये सारे के सारे टैक्स खाने में लगे हुए हैं। आप बोलते हैं मैं KFC को सपोर्ट करता हूँ, भाई KFC पे भी कार्ड से पेमेंट हुई है और पंद्रह परसेंट ही टैक्स लगा है। दोनों ने टैक्स चोरी किया है, दोनों के सिस्टम के अंदर अभी तक अपडेट नहीं हुआ है और कार्ड के बावजूद कोई रिलीफ नहीं है। आम आवाम को पंद्रह परसेंट ही चार्ज कर रहे हैं, जबकि कार्ड के ऊपर अब आठ परसेंट है और कैश पे पंद्रह परसेंट है। खैर, तो इसको अगर हम ओपन करते हैं तो सात सौ रुपये के अंदर हमें मिली है फ्रेंच फ्राइज़, साथ में ये सॉस और <laughs> ये पोलियो ज़दा chicken की टांग, और इसके साथ ये है इसका थाई पीस। तो भाईजान ये आपने देखा। हाँ, इसके साथ जो है वो एक हमें बन भी मिला है। तो ये है टोटल इधर। तो भाईजान पहले तो टैक्स चोरी में दोनों हार गए। अब ये साइज़ आपके सामने, अभी ज़रा कंपैरिजन करते हैं KFC के साथ, जो कि पाँच सौ पचास रुपये में हमें दे रहा है तीन पीस। अब आप ये ख़ुद देख लें और मुझे बता दें कि यार आप लोग फिर बोलते हैं कि मैं KFC को सपोर्ट करता हूँ। भाई साइज़ देख लो, मैं नहीं कह रहा, ठीक है। ये देखो वहाँ सात सौ रुपये में क्या मिल रहा है और यहाँ साढ़े पाँच सौ रुपये के अंदर हमें थ्री पीस chicken मिल रही है। तो भाई value for money, quantity KFC। हाँ, अब ज़रा बात आती है असल। इन्होंने डिलीवरी की है हमें बीस मिनट में, क्योंकि ये बनाते हैं फ्रेश। जब आपने ऑर्डर दिया उसी वक्त ये डिप करते हैं ऑयल के अंदर। KFC को प्रीएम्प्ट करके पहले से वो ऑर्डर तैयार रखता है, विद इन टू मिनट्स आपको मिल जाता है। तो डिलीवरी के हिसाब से भी KFC को कोई नहीं हरा सकता। तो दो चीज़ों में तो KFC जीत चुका है। अगर ये प्राइस पे जीत जाता है तो बहुत बड़ी बात होगी, क्योंकि अभी तक सिर्फ Karachi में अलदीक एक रेस्टोरेंट है जो कि अरेबिक स्टाइल broast देता है, जो हमने ट्राई भी किया है और उसकी क्वालिटी और टेस्ट बहुत अच्छा है। खैर, तो इसको ज़रा खोलते हैं, देखते हैं अंदर क्या है भाई। बिस्मिल्लाह। ये हमने खोला, यार इसमें तो मैरिनेशन है। इससे पहले हमने जब खोला था चेस्ट, तो उसमें तो अंदर मैरिनेशन नहीं थी, तो इसमें तो इंजेक्शन सही से लगाया गया है। ये देखें, अंदर तक मसाला मौजूद है। तो इसको ज़रा ट्राई करें, सही से ज़रा मसाला लेते हैं, ज़रा स्पाइस लेवल पता चले। बिस्मिल्लाह। हम्म। यार पिछली बार का जो हमारा एक्सपीरियंस था ना चेस्ट का, उससे ये बेहतर है। लेकिन क्योंकि ये अपना जो मसाला डालते हैं इस पे, स्किन पे, वो नमकीन होता है, तो इसमें मसाले जो अंदर इंजेक्ट किया गया है उसमें भी नमक है, तो नमक थोड़ा सा बस तेज़ हो गया। अदरवाइज़ टेस्ट चेस्ट से बेहतर है। जो चेस्ट इन्होंने दिया था ना उसमें मसाला नहीं था, और अब स्पाइस लेवल मुंह में पता चल रहा है। तो अब ज़रा इसको ट्राई करते हैं गार्लिक सॉस के साथ जो इन्होंने दी है। बिस्मिल्लाह, क्योंकि इसके बगैर तो भाई Albaik खाया नहीं जाता ना। हम्म। इसके बाद गेम थोड़ी सी और चेंज हो गई है। तो पिछला एक्सपीरियंस एक तरफ, आज जो मसाला इन्होंने डाला है ना उसमें मज़ा आया, लेकिन इसको ज़रा खोल के देखते हैं कि इसमें क्या हालात है। लेग में तो हमें मसाला मिल गया, नहीं जी, इसका वही हाल है चेस्ट वाला, इसमें मसाला नहीं है। तो ये उसी तरीके से फीका फीका होगा। बहरहाल तो ये आपके सामने। अब ज़रा खोलते हैं KFC, जो कि आपको पता है साथ में सिर्फ केचप ही देता है और कोई चीज़ नहीं होती। खैर, ये हमने इसको खोला और एक चीज़ आपको यहाँ पे साफ़ पता चल रही है कि क्रम्स कितने बेहतरीन बने हुए हैं, और एक वहाँ पर बिल्कुल सिर्फ स्किन है। तो बेहतरीन क्रम्स, ऑयल फ्री chicken, उसमें फिर भी ऑयल था। इसको ज़रा ट्राई करते हैं। बिस्मिल्लाह। हम्म, जो क्रिस्प लेवल आया है ना ये इसके करीब करीब भी नहीं है। अब मैं आपको बताता हूँ फ़र्क क्या है। उसमें उन्होंने मसाला अंदर तक इंजेक्ट किया है और KFC जो है ना, ये आपको नज़र आ रहा होगा, KFC मसाला लगाता है chicken के ऊपर और उसके ऊपर फिर करता है कोटिंग। तो इनके हर बाइट में मसाला आ रहा है। वहाँ पे जैसे आपने देखा ना, सिर्फ लेग में मसाला है और इसमें सच नहीं है, तो ये फीका फीका है। तो यार मेरे नज़दीक भाई साइज़, टेस्ट, ये सब अगर देख लेना तो भाईजान माना कि ये एक नई चीज़ है, लेकिन इसका अपना मज़ा है भाई। मैं शायद उसको ट्राई ज़रूर करूँगा, लेकिन दूसरी मरतबा वो खाने का पूछेगा ना, या ये बोलेगा अलबैक वाला broast खाना है, मैं मना कर दूँगा, मैं यही कहूँगा। तो आप भी ट्राई करें, दोनों का फ़र्क बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर, अपने हिसाब से बताएं कौन ज़्यादा बेहतर है और क्या ये ऑथेंटिक रिव्यू है या नहीं है। मिलते हैं बहुत जल्द एक और नए व्लॉग के अंदर, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।